Hello everyone, I hope आप लोग सभी अच्छे होगे, तो आज हम सीखेंगे tense, tense सीखना वो बिल्कुल आसान, tense तीन परकार के होते हैं, present tense, past tense, future tense, present tense वर्थमान काल, past tense, भूत काल, future tense पभिश्य काल, present tense जो हम वर्थमान में काम करें वो present tense में आता है, जो हमने पीछे past में जो काम किया है, past tense में आता है, future जो हमारा आने वाला समय होगा, वो हमारा future tense कहलाएगा, तो हम जो है present के भी चार भाग होते हैं, past के भी चार भाग होते हैं, future के भी चार भाग होते हैं, present tense के चार भाग, present indefinite, present continuous, present perfect, present perfect continuous, past के चार भाग, past indefinite, past continuous, past perfect, past perfect continuous, future indefinite, future continuous, future perfect, future perfect continuous इस परकार से हर tense के चार-चार पार्ट होते हैं present tense के भी past tense के भी और future tense के तो आज हम पढ़ेंगे present indefinite tense present indefinite tense को बनाने के लिए हमें सबसे पहले structure को सीखना पड़ेगा structure के लिए हमें subject, verb और object की पहचान करने पड़ेगी subject हमारा subject plus verb की first form plus s या es plus object अगर हमारा subject singular है तो हमारी verb के साथ s या es लगेगा अगर हमारा subject plural है तो verb के साथ s या es नहीं लगेगा क्योंकि अगर हमारा subject singular होता है तो हमें verb singular का यूज करना पड़ता है अगर हमारी subject plural हो तो हमारी verb plural का प्रियोग करते हैं हर वर्ब जो है अपने अप अल्रेडी plural form में होती है उसे S या ES लगा कर हम singular बनाते हैं इसलिए singular subject के साथ वर्ब की first form के साथ S या ES का प्रियोग किया जाता है For example, वह यहां आता है He comes here वह यहां पर subject है आना उसके किरिया है तो He comes here वह खुश दिखता है He subject है दिखना जो है वो वर्ब है He looks happy वह अमेरिका में रहता है He subject है, रहना वर्ब है He lives in America सुर्य पूर्वतिसा में उगता है The sun rises in the east यह universal truth sentence है इसमें हमेशा ही वर्ब की first form आती है The sun rises in the east सुर्य पस्चिम में डूपता है The sun sets in the west यह sentence भी हमारा universal truth है इसलिए हमारा subject singular तो वर्ब की first form के साथ S या ES लगेगा The sun sets in the west उप्युक्त सभी वाक्यों में किरिया ऐस लगा है इस काल के कुछ और उदारं देखने के पूर, किरिया में कब लगता है यह देख लेते हैं सामने वर्तमान काल में किरिया S कब लगाई जाती है किरिया में S कब लगा जाता और कब नहीं लगा जाता यह समना बहुत ही आसान है करता एक बचन हो तो किरिया में S लगाते हैं जैसे वह आता है ही क्या है यहाँ पर जो है singular subject है और comes आना है जो verb है ही singular subject है तो verb हमारी singular ही आएगी come जो है already plural form है उसे S या ES लगा कर हम singular बनाएंगे ही हमारा subject singular है तो verb भी हमारी singular ही आएगी he comes वह खेलता है he plays he plays he भी singular subject है play हमारी already verb जो है plural है इसे S या ES लगा कर हम singular बनाएंगे तो हमारा sentence का जो translation है वो बनेगी he plays और अगर करता बहवजयन हो तो किरिया में s नहीं लगा जाता जैसे क्योंकि हमारी verb जो है already ही plural form में होती है उसे जो है plural verb, plural subject के साथ s या yes लगाने की जरूरत नहीं होती है वे आते हैं they come, they come, वे खेलते हैं they play, वे हसते हैं they laugh, वे आते हैं they यहाँ पर subject है कम यहाँ पर verb है, already ही verb हमारी plural form में है कि और हमारा subject भी plural है तो हमारा sentence बन जाएगा they come, वे खेलते हैं they हमारा यहाँ पर plural subject है और verb हमारी already plural है play, तो हमारा sentence मन जाएगा they play, वे हस्ते हैं they love, singular subject, singular verb होती है, अगर हमारा subject plural तो verb plural होती है, singular subject के अंदर कौन कोन आता है, he, she, it, name, किसी का भी नाम हो, वो हमारा subject singular के अंदर ही आता है, plural subject, I, V, you, they, I, singular होते वे भी plural में count होता है, subject है हमारे singular subject, he, she, it, name, plural subject है, I, V, you, they, I hope आप लोगों को समझ में आया होगा, thank you so much